फाइनल में पहुंचकर रो पड़ी टीम इंडिया। इसने जीता दिया भारत को, अब फाइनल में जीतेगा टीम इंडिया। इस वजह से जीता भारत। भारतीय टीम ने वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड को हराकर चौथी बार फाइनल में जगह बना ली है। अब टीम इंडिया तीसरी बार विश्व विजेता बनने से महज एक कदम दूर है। इस जीत के साथ मेन इन ब्लू ने 2019 वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड से मिली हार का बदला भी ले लिया है। इतना ही नहीं, मौजूदा वर्ल्ड कप में भारत की यह लगातार दसवीं जीत थी। इस मैच में पहले खेलते हुए भारतीय टीम ने तीन सौ सत्तानबे रनों का विशाल स्कोर बनाया था। जवाब में कीवी टीम ने भी खूब लड़ाई की और 327 रन बना लिए थे, लेकिन अंत में वह लक्ष्य से 70 रन पीछे रह गई। भारतीय गेंदबाजी की आज पहली ऐसी परीक्षा हुई है जहां बल्लेबाज उनके ऊपर हावी दिखे। मोहम्मद शमी को छोड़कर सभी की पिटाई हुई। मिडिल ओवर्स में स्पिनर्स भी विकेट लेने में नाकामयाब रहे। मानो शमी किसी और गेंद से गेंदबाजी कर रहे थे और बाकी गेंदबाज अलग। शमी ने 10 ओवर में सत्तावन रन देकर 7 विकेट ली। वह आशीष नेहरा के बाद विश्व कप में 6 विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय बने। शमी के अलावा कुलदीप यादव को एक ही विकेट मिला, लेकिन लेकिन उन्होंने 10 ओवर में सिर्फ छप्पन रन देकर कीवी बल्लेबाजों की रफ्तार को रोककर रखा। इसके अलावा जसप्रीत बुमराह ने भी स्लॉग ओवर्स में रन रोके और ग्लेन फिलिप्स के रूप में एक विकेट भी लिया। न्यूजीलैंड के लिए डैरिल मिचेल ने 134 रनों की बेहतरीन पारी खेली। उनके रहते हुए भारतीय फैंस की धक-धक भी कम नहीं हुई। उन्होंने क्रैम्प के बावजूद लंगड़ाते हुए भारतीय गेंदबाजों के पसीने छुड़ा दिए थे। तीसरे विकेट के लिए उन्होंने कप्तान केन विलियमसन के साथ 181 रनों की पार्टनरशिप की थी। यहां से मैच 50-50 हो गया था। फिर शमी आए और अपने स्पेल के पहले ओवर में ही 2 विकेट लेकर मैच फिर से भारत की तरफ मोड़ दिया। उन्होंने विलियमसन और लैथम को पवेलियन भेजा। पहले 2 विकेट भी शमी ने अपने स्पेल के पहले 2 ओवर में लिए थे। फिर 46वें ओवर में शमी ने पंजा पूरा किया और मिचेल को आउट कर जीत पक्की कर दी।